बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari Food Secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसी Recipe लेके आया हूं जिसको बनाने के बाद मैं खुद हैरान हो गया। इतनी खुशबूदार और करारी, मतलब कि इसका मसाला इस तरह का था कि खाना खाने के बाद जो हाथों को, उंगलियों को थोड़ा सा मसाला लग जाता, आपने वो भी नहीं छोड़ना। और खुशबू इसकी इतनी ज़्यादा कि अनबिलीवेबल। ये Recipe ऐसी है जो मैं आपको स्पेशली कहूँगा आपने ट्राई करनी है। हाफ टी स्पून सौंफ जाएगी और हाफ टी स्पून इसमें मेथरे जाएंगे जो हम अचार में डालते हैं, ठीक है। दोनों चीज़ें हकीम से मिलेंगी आपको। साथ ही हम इसमें आ, ये लें दो टेबल स्पून खुश्क धनिया साबुत जाएगा इसके अंदर, ठीक है। ये सभी मसाले आपने एज it is he add करने हैं, इसमें से कुछ भी आपने स्किप नहीं करना कोई भी मसाला, ठीक है। अगली चीज़ हमारे पास राई दाना हाफ टी स्पून जाएगा, बहुत ही करारा फ्लेवर लेके आता है। एक चौथाई टीस्पून इसमें हम कलौंजी का ऐड करेंगे, ठीक है। इसकी क्वांटिटी कम जाती है, थोड़ी सी इसमें कड़वाहट होती है इसलिए। अगली चीज़ हमारे पास है ज़ीरा, वन टीस्पून जाएगा। और ये है हमारे पास दो छोटी इलायची, कमाल का फ्लेवर आएगा इस इलायची का इसके अंदर। चलें जी, अब है हमारे पास काली मिर्च। काली मिर्च हाफ टी स्पून साबुत जाएगी, जब इसको पीस ले पीस जाएगी तो ये वन फोर्थ टी स्पून रह जाएगी, ठीक है, इसलिए आप इसको ज़्यादा ना समझिएगा। अब लो से फ्लेम के ऊपर इन सभी मसालों को आपने कड़कड़ाना है। आपने ये नहीं सोचना कि आपके पास पाउडर फॉर्म में पड़े हुए हैं आपने वो यूज़ कर लेने हैं, आपने यही काम करना जो मैं आपको बता रहा हूँ। और एंड पे फ्लेम ऑफ करके इसमें चार से पाँच लाल सूखी मिर्चें ऐड कर देंगे। अब इन सब चीज़ों को तकरीबन लो फ्लेम पे मैंने डेढ़ मिनट के करीब जो है वो रोस्ट किया। उसके बाद मैंने इनको कर लिया ठंडा, जिससे ये कड़क हो जाते हैं मसाले और फ़ौरन से हम इसको कूट लेते हैं। अब यहाँ पे गलती आपसे होगी, ठीक है। अगर तो आप अच्छे से इसको कूट लेंगे तो ठीक है, अगर आपसे अच्छे से नहीं कूटा जाता तो आपने इसको मशीन के अंदर पीस लेना है, क्योंकि ये जो मेथरा होता है ना ये काफ़ी सख्त होता है और ये अच्छे से नहीं पीस पाता लोगों से। तो आपने कोशिश करनी है, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते, आपके पास अच्छी कुंडी नहीं, तो आप इसको मशीन के अंदर कर लें। मैंने इसको अच्छे से पीस लिया क्योंकि अगर इसका दाना रह गया तो वो प्रॉब्लम करेगा मुंह में। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब करते हैं अपनी Recipe स्टार्ट। हाफ कप लेंगे कुकिंग ऑयल का और जब ये गर्म हो जाएगा एक टेबल स्पून भर के, एक टेबल स्पून तीन टीस्पून के करीब होता है, ठीक है, फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट, इसको हम दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे chicken. ये कढ़ाई कट chicken लिया है मैंने, ठीक है। ये जो अपर साइड होती है ना chicken की, वहाँ का होता है, ठीक है। और छोटे साइज़ की आपने बोटी रखनी, तो रखवानी थोड़ी सी। इसको हम यहाँ पे कुक करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, जैसे ही कलर चेंज होगा आ, बस इतना ही पकाना है। इसको हमने गोल्डन नहीं करना वरना ये ड्राई हो जाएगा, Recipe में सॉफ्टनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगी। जैसे इसका कलर चेंज होगा थोड़ा सा, तब इसमें हम एक से सवा चम्मच नमक ऐड करेंगे, ठीक है। हाफ टी स्पून इसमें हल्दी जाएगी, और ये है हमारे पास लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच काफ़ी होगा इसके अंदर, ठीक है। अब हम करेंगे इसकी भुनाई, थोड़ी सी भुनाई करेंगे ताकि लाल मिर्च का जो है कच्चापन दूर हो जाए और शानदार सा इसमें आपको कलर मिल जाए। उसके बाद हमने क्या करना है, हमारे पास है बहुत ही खूबसूरत स्पेशल से टमाटर, चार से पाँच टमाटर है मोटे ताज़े, बिल्कुल रेड कलर के, मोटे मोटे स्लाइस मैंने इसके काट लिए हैं, ठीक है, क्योंकि हमें इसके छिलके नहीं चाहिए, वो मैं रिमूव कर लूँगा। बड़े साइज़ का प्याज टमाटर डालें, वो ज़रा उसका छिलका, उसको पकाना नरम करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो ये बारीक थोड़ा मैंने किया है तो मोटा, लेकिन इसका छिलका हम रिमूव ईजिली कर लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि बन जाए अंदर स्टीम, और ऊपर रख देंगे ढक्कन। अब स्टीम के अंदर जब ये प्याज सॉफ्ट हो जाएंगे तो उनका फ्लेवर बहुत अच्छा निकलेगा, ठीक है। ढक्कन रख देंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे, कुछ दस मिनट लेंगे ये। दस मिनट बाद ये देखें, ये जो टमाटर हैं इनका छिलका हम रिमूव कर देंगे, क्योंकि ये स्लाइसेस बहुत बड़े नहीं थे, जैसे नॉर्मली टमाटर के दो टुकड़े किए जाते हैं, मुश्किल होती है उनको पकाने में, तो ये छोटे थे, ये जल्दी सॉफ्ट हो गए। सारे छिलके हम रिमूव कर देंगे, कोई रह भी जाता है तो इतनी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती, अच्छा ही लगता है, प्यारा ही लगता है। तो यहाँ पे अब देखिएगा, मैं सीन कट नहीं करूँगा, मैं चम्मच हिलाऊँगा और ये मक्खन की तरह सारे टमाटर इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे, ठीक है। शानदार सी हमें ग्रेवी मिलेगी। और अब कमाल, ये जो टमाटर का पानी होता है ना, इसमें मतलब खटास होती है हल्की सी, इस खटास में जो गोश्त होता है वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है पक्के, ठीक है। गल जाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती, सॉफ्ट होना एक बड़ी बात होती है। तो मैंने इसको कर दिया है मिक्स। अब आपको यहाँ पे ग्रेवी नज़र आ रही है, यहाँ पे आपको मॉइस्चर पानी नज़र आ रहा है टमाटर का। इसी टमाटर के पानी में दम लगा के ढक्कन रख के हमने इसको स्लोली कुक करना है, इससे chicken बहुत सॉफ्ट हो जाएगा, ठीक है। इन छोटी छोटी चीज़ों को आपने समझना होता है, तभी आपको पता चलेगा कि हो क्या रहा है, ठीक है। ढक्कन उठाएंगे, ये बारह तेरह मिनट मैंने ढक्कन रखा था और chicken हमारा यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, गल चुका है। अब यहाँ पे इसके अंदर हमने दही का इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये करारी Recipe है, तभी मैं इसमें दही ऐड कर रहा हूँ। अगर ये सॉफ्ट होती, इतने मसाले ना डाले होते, तो यहाँ पे क्रीम का भी यूज़ किया जा सकता था, ठीक है। ये छोटी छोटी टेक्निक्स होती हैं कुकिंग में जो आपको समझनी चाहिए। हाई फ्लेम के ऊपर दही का कलर चला गया। अब ये मसाले जो हमने कूटे थे डालेंगे। एक के जी chicken के ये मसाले हैं, अगर आपका chicken कम है तो मसाले कम कर लें। हरी मिर्चें यहाँ पे ऐड करेंगे और हरा धनिया ऐड करेंगे। इसकी खुशबू, इसका फ्लेवर अगर आप उंगलियां चाटने पे मजबूर ना होगे तो कहिएगा। और इसकी खुशबू एक बंदा एक चम्मच एक कमरे में ले जाए, पूरे कमरे में खुशबू फैल जाएगी। चले जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें तो शानदार मसालेदार, बहुत ही खुशबूदार, इवन शादियों से भी अच्छा chicken तैयार है। दुआ में रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल से इजाज़त दीजिए, अगले वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।